तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के अ हिंदी का चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है didi ki diary. देखिए, चैप्टर के टाइटल से ही क्लियर है कि इस चैप्टर में डायरी के बारे में बात की गई होगी। अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोचे हैं। इस चैप्टर में डायरी के महत्व के बारे में बताया गया है और इनफैक्ट हर इंसान को डायरी लिखनी चाहिए। देखिए, डायरी लिखने का फ़ायदा ये होता है कि हम गलत रास्ता नहीं पकड़ते हैं, सही रास्ते से भटकते नहीं हैं। क्योंकि देखिए, कोई भी इंसान जो है ना, अगर वो डायरी लिखना शुरू करता है तो वो पूरे दिन क्या किया, दिन भर की एक्टिविटी उसको रात को बैठकर डायरी पर लिखना होता है। अगर वो दिन भर में कोई गलत काम किया होगा या फिर किसी की पीठ पीछे बुराई की होगी, ठीक है, या फिर कोई भी गलत काम किया होगा, उसको भी तो उस डायरी में लिखना पड़ेगा ना। तो एक तरह से उस इंसान को एहसास हो जाता है कि मैंने ये गलत काम किया, मुझे आगे से ऐसा नहीं करना चाहिए। उसको अपनी गलती का एहसास हो जाता है और इसी तरह वो इंसान गलत रास्ता पकड़ने से बच जाता है, सही रास्ते से भटकता नहीं है। तो ये पॉजिटिव पॉइंट होता है, आप बोल सकते हैं बेनिफिट डायरी लिखने का। और इसीलिए हर इंसान को डायरी लिखनी चाहिए। दिन भर क्या किया उसको रात को डायरी में बैठकर लिखो, ठीक है, एकदम ईमानदारी के साथ आप दिन भर में क्या किए, और इस तरह आप एक तरह से बोलिए तो सही रास्ते पर हमेशा चलते रहेंगे। तो ये पॉइंट पॉजिटिव पॉइंट होता है डायरी लिखने का। तो इस चैप्टर में डायरी की बात की गई है, डायरी के महत्व को बताया गया है, और वो भी नहीं तो किसकी डायरी, तो didi ki diary. इस चैप्टर में didi ki diary के बारे में बताया गया है। तो ऑब्वियसली बात है, didi ki diary मतलब ये दीदी जो है ना किसी की दीदी होंगी। didi ki diary के बारे में बात की गई है तो ये दीदी, दीदी मतलब होता है अप्पी, बाजी, ठीक है। तो ये दीदी किसी की दीदी तो होंगी ना, तो जिसकी ये दीदी है उसका नाम है संजू। संजू, और संजू जो है इस चैप्टर का प्रमुख पात्र है, यानी कि इस चैप्टर का मेन कैरेक्टर है जिस पर ये चैप्टर लिखा गया है, संजू। तो संजू छोटी सी नन्ही सी फूल जैसी है, छोटी है लेकिन बड़ी सयानी है, एट क्लास में पढ़ती है और स्वभाव से हंसमुख है, ठीक है, हंस खूब हंसती है और हंसाती भी है लोगों को। ये चुटकुले सुनाती है तो लोगों के हंसी के फव्वारे लग जाते हैं, ठीक है। और इन सभी चीज़ों के अलावा संजू को किताबें पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक़ रहता है, चाहे वो कहानी का किताब क्यों ना हो, चाहे कविता का, चाहे कॉमिक्स का, या चाहे वो कोई मैगज़ीन क्यों ना हो, सबसे ज़्यादा ये किताबें पढ़ना यानी कि पुस्तक पढ़ने का शौक़ रखती है, ठीक है। और इसीलिए चाहे ये कक्षा में अच्छे नंबर लेकर आए, यानी कि क्लास में टॉप लेकर आए, या फिर इसका जन्मदिन ही क्यों ना मनाया जाए, सभी लोग इसको उपहार में पुस्तक यानी कि किताब ही देते थे लोग, ठीक है। सबसे ज़्यादा ये किताब पढ़ती थी, इसको शौक़ था एक तरह से। जिस तरह हर इंसान को शौक़ रहता है, किसी को गाना सुनना, किसी को डांस करना, किसी को एक तरह से बोलिए तो गाना, ठीक है। तो उसी तरह संजू को किताबें पढ़ने का शौक़ रहता है। सभी लोग इसको उपहार में, गिफ्ट में पुस्तक यानी किताब ही देते थे और एक तरह से इसके मम्मी पापा भी इससे बहुत ज़्यादा खुश रहते थे। तो एक दिन जो है ना संजू गांधी जी का साहित्य जिसका नाम था सत्य के प्रयोग पढ़ रही थी, गा-, गांधी जी की डायरी पढ़ रही थी, ठीक है। और गांधी जी की डायरी पढ़कर इसको मोटिवेशन मिला, एक तरह से प्रेरणा मिली कि मुझे भी एक डायरी लिखनी चाहिए। संजू को प्रेरणा मिली कि मुझे भी एक डायरी लिखनी चाहिए, ठीक है। तो जब ये बात अपने माता-पिता से बताई तो इसकी माता-पिता तो बहुत ज़्यादा खुश हुए और इनके जो पिता है संजू के पिता, वो एक नई खूबसूरत डायरी भी लाकर संजू के दे दिए और बोले कि लो बेटा लिखो, ठीक है। बहुत ज़्यादा खुश हुए क्योंकि देखिए बच्चे जब पढ़ाई में एक्साइटेड हुए रहते हैं ना, पढ़ने की कोशिश करते हैं, उनके अंदर पढ़ने की एक तरह से चाह रहती है, तो माता-पिता भी बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। अगर बच्चे के अंदर से पढ़ाई का ही भूत उतर गया, यानी कि पढ़ाई का चाह ही, पढ़ाई का मोटिवेशन ही चला गया, वो पढ़ना नहीं चाहता, तो माता-पिता भी नाखुश रहते हैं। वो बोलते हैं कि मेरा कैसा बेटा है या फिर मेरा कैसे कैसा बेटी है कि वो मतलब पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं रख रही है, ठीक है। वो खुश नहीं रहते अपने बेटे बेटियों से। तो एक तरह से संजू पढ़ने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखती थी, तो इसीलिए इसके पिता भी खुश हुए कि चलो मेरी बेटी जो है ना डायरी लिखना चाहती है, तो डायरी फटाक से एक खूबसूरत सा डायरी लाकर संजू को दे दिए और बोले कि लो बेटा लिखना शुरू करो डायरी, ठीक है। तो अब डायरी तो संजू ले ली, लेकिन अब वो इस टेंशन में थी कि मैं स्टार्ट कैसे करूँ डायरी लिखना। तो उसको याद आया संजू को कि उसकी दीदी भी तो डायरी लिखती है। तो वो गई अपनी दीदी के पास, संजू अपनी दीदी के पास गई और बोली कि दीदी आप एक थोड़ा देर के लिए आप अपना डायरी मुझे दे दीजिए। तो इसकी दीदी जो है वो मना कर रही थी कि नहीं मेरा वो पर्सनल डायरी है, मैं क्यों दूँ, ठीक है। लेकिन फिर भी संजू बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की कि मैं सिर्फ थोड़ा सा ही पढ़ूंगी, आगे का दो तीन पेज पढ़ूंगी और उसके बाद मैं आपको दे दूँगी पक्का। तो संजू की जो दीदी है वो बोली अच्छा ठीक है ले जाओ। तो संजू ले ली डायरी। अब जो है वो संजू डायरी पढ़ना शुरू करती है। अब चैप्टर में जब वो डायरी पढ़ती है उसी के बारे में डिस्कस की गई है। अब यहाँ पर दीदी के डायरी के बारे में बात की गई है, यानी कि दीदी अपने डायरी में क्या लिखी है वो संजू पढ़कर बता रही है, ठीक है। दीदी अपने डायरी में कैसे शुरुआत की है, क्या लिखी है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर लिखा गया है और लिख दी हूँ, संजू पढ़कर बता रही है जिसे, ठीक है। तो देखिए संजू की दीदी की जो डायरी है उसमें जब उनकी दीदी डायरी लिखना शुरू की थी तो 1 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे से डायरी लिखना शुरू की थी। फर्स्ट जनवरी, जिस दिन हम लोग हैप्पी न्यू ईयर मनाते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट जनवरी उन्नीस सौ संतानवे से संजू की दीदी जो है ना वो डायरी लिखना शुरू कर दी थी। अब यहाँ पर संजू की दीदी के बारे में बात हो रही है। संजू की दीदी जो अपनी डायरी में जो पर्सनल बातें लिखी हैं वो आप लोग जानेंगे, ठीक है। तो देखिए 1 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू की जो दीदी है वो लिखी रहती हैं कि कॉलेज में कक्षा के सामने पत्थर तराश रहे थे कारीगर।
फर्स्ट दिन जो है ना संजू की दीदी जब कॉलेज में गई थी तो कक्षा के सामने यानी कि क्लास के सामने कारीगर जो थे, जो काम करते हैं, वो पत्थर तराश रहे थे। वो छेनी हथौड़ी नहीं होता है, आप लोग देखे होंगे, तो छेनी हथौड़ी से पत्थर तराश रहे थे, तरह तरह के फूल, तरह तरह के डिज़ाइन उखेड़ रहे थे पत्थर पर, और उसके बाद से ठक ठक की आवाज़ आ रही थी और इस तरह हम लोग का जो कक्षा था, क्लास, वो डिस्टर्ब हो गया था। तो एक तरह से बोलिए तो पूरा दिन ही क्लास डिस्टर्ब चला, क्योंकि ठक ठक की आवाज़ सुनाई दे रही थी। तो ये था पहला दिन जो कि संजू की दीदी लिखी थी, पहले दिन में वो क्या की, ठीक है। अब देखिए दूसरा दिन 2 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को, जो कि है दूसरा दिन संजू की दीदी का, ठीक है। तो लिखी है कि आज सुबह अपनी दोस्त शीला के घर गई। वो 2 जनवरी को अपनी दोस्त शीला के घर गई थी सुबह में ही। अब यहाँ पर पूरी आप जानेंगे संजू की दीदी के बारे में, क्योंकि दीदी की डायरी है ना, तो सारा चीज़ दीदी के बारे में ही लिखा होगा। तो वही बोला जा रहा है कि संजू की दीदी जो है वो अपनी दोस्त शीला के घर गई थी, ठीक है। उसकी दोस्त शीला नहा रही थी, तो ये जो है ना बाहर ही बैठी थी संजू की दीदी, और बैठी थी, थी देखी थी एक पुस्तक है यानी कि किताब है, तो उसको उठा ली और पढ़ना शुरू कर दी। तो उसमें एक चुटकुला था जो कि बहुत ज़्यादा मज़ेदार था। वो चुटकुला भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ, क्योंकि संजू की दीदी वो चुटकुला भी डायरी में लिख दी है कि वो चुटकुला क्या था, याद रखने के लिए हमेशा। तो देखिए चुटकुला इस तरह है कि एक ख़रीदार रहता है, वो गया रहता है भैंस खरीदने के लिए, तो मालिक से बोलता है कि मतलब भैंस की तो एक आँख ख़राब है, लेकिन फिर भी आप इस भैंस की सात हज़ार रुपया ले रहे हैं, क्यों? तो उसका जो मालिक है, भैंस का मालिक, वो बोला कि तुमको भैंस से दूध लेना है कि उससे कुश्ती करवानी है, ठीक है। तो इस तरह का कुछ मज़ेदार चुटकुला था जो कि संजू की दीदी पढ़ रही थी बैठकर, ठीक है। और उसी दिन जो है ना संजू की दीदी की जो माँ थी, माँ को कल रात से मलेरिया हो गया था। तो रात भर जो है ना संजू की दीदी अपनी माँ के साथ बैठी रही, ठीक है। माँ को मलेरिया हो गया था, उनकी देखभाल कर रही थी, और भ-, खाना जो बनाया वो संजू की दीदी का भाई बनाया, या फिर आप बोल सकते हैं संजू का भाई बनाया। संजू और संजू की दी-, दीदी दोनों तो बहन बहन हैं, और संजू की दीदी का भाई बोलिए या फिर संजू का भाई बोलिए, बात तो एक ही है। तो संजू का भाई खाना बनाया और खाना बनाकर तैयार किया, सभी लोग खाना खाने पर बैठे। जैसे ही मुंह में डाले, आप बोल सकते हैं खाना का लुकमा, तो हुआ ये कि उस खाने में नमक ही नहीं था, एकदम नमक फीका, नमक ही नहीं था। तो संजू का भाई भी खाया, तो उसको भी अपने आप पर बहुत बड़ा, मतलब बहुत ज़्यादा शर्म आया कि मैंने नमक ही नहीं डाला है। मतलब कोई दिल से खाना बनाता है और उसमें कोई कमी आ जाती है तो अपने आप पर बहुत ज़्यादा अफसोस होता है, बहुत शर्म आता है कि ये नहीं डाला मैंने, ठीक है। तो बिल्कुल उसी तरह संजू का भाई जब खाना बनाया था तो उसमें नमक ही छोड़ दिया था, नमक डाला ही नहीं था। तो, अ, उसकी माँ पूछी, संजू की माँ पूछी कि खाना कैसा बना है बेटा? तो संजू की संजू की जो दीदी है वो बोली कि एकदम बहुत बढ़िया, फाइन, बहुत अच्छा बना है, इंटरेस्ट आप बोल सकते हैं लाजवाब, ठीक है। और उसके बाद से संजू की दीदी क्या की, नमक लेकर आई और सभी खाना में नमक डाल दी, ठीक है। और वो सोच रही थी कि अच्छा हुआ भाई ने ज़्यादा नमक नहीं डाल दिया, अगर दो बार नमक डाल दिया रहता ना तो उसको कम, मतलब फीका तो नहीं कर सकते, अगर नमक नहीं है तो हम लोग नमक डाल सकते हैं, खाना में नमक फीका है तो ऊपर से तो नमक डाल सकते हैं, अगर ज़्यादा नमक रहता तब क्या होता, ये सोच रही थी संजू की दीदी, ठीक है। तो इस तरह दो, दो जनवरी को ये सारी बातें डायरी में लिखी हुई थी। अब बात अब आ जाते हैं हम लोग तीन जनवरी को। तीन जनवरी जनवरी उन्नीस सौ संतानवे, आज पिकनिक का दिन रहा, ठीक है। संजू की दीदी तीन जनवरी को पिकनिक मनाने गई थी और जहाँ पर ये पिकनिक मनाने गई थी ना, वहाँ एकदम हरियाली थी, चारों तरफ हरा भरा पेड़ पौधे थे, चिड़ियों की चहचहाहट और उसके बाद से तालाब का जो सरोवर था वो वाकई में शांति कर, दिल को शांति देने वाला था, ठीक है। तो वहाँ का इन्वायरमेंट बहुत ही अच्छा लगा संजू की दीदी को। और उनकी सहेली भी गई थी लो, सईदा, नीलू, विमला, अंजू, मंजू, ये जो है ना, ये संजू की दीदी की सहेली है, दोस्त है लो, ठीक है। तो सभी गई रहती है पिकनिक मनाने के लिए और सभी लोग उस जगह का बहुत ज़्यादा आनंद लेते हैं। सभी लोग नरम नरम घास पर बैठकर ढोल बजता है और सभी जितनी भी सहेलियाँ रहती है वो डांस करती है लोग। और एक संजू की दीदी की दोस्त रहती है मंजू, जो कि अक्सर क्लास में चुपचाप रहती है, शांत बैठी रहती है। कोई कोई लड़की नहीं होती है कि क्लास में सबसे शांत बैठती है, बिल्कुल उसी तरह मंजू थी जो कि क्लास में हमेशा शांत रहती थी। लेकिन उस दिन जब वो पिकनिक मनाने गई थी, ढोल बजाना, तो खूब जी मतलब दिल खोल कर डांस की, ठीक है। तो ये मतलब तीन जनवरी को ये पूरा मस्ती किए लोग पिकनिक पर जाकर। अब बात आती है चार जनवरी की। चार जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को आज रविवार था, कहीं जाने की इच्छा नहीं थी संजू की दीदी को। उस दिन रविवार यानी कि संडे था, कहीं जाने की इच्छा नहीं थी। और वो क्या की थी संजू की दीदी पुस्तकालय से यानी कि लाइब्रेरी से एक तोतो चांद नामक पुस्तक लेकर आ गई थी, यानी कि किताब लेकर आ गई थी। तो यही तोतो चांद नामक जो पुस्तक था, किताब था, उसी को बैठकर जो है ना रविवार के दिन संजू की दीदी पढ़ रही थी। बहुत ही अच्छा उसमें कहानी था, एक जापानी लड़की लड़की का कहानी था कि बहुत ज़्यादा शरारती थी, मन मौजी थी, मतलब अपनी मन का किया करती थी। इसी वजह से, शरारत की वजह से उसको कई स्कूल बदलने पड़े थे, ठीक है। किसी भी स्कूल में वो जाकर अड़ती ही नहीं थी, जिस स्कूल में जाती थी इतना ज़्यादा शरारत करती थी, इतनी ज़्यादा बदमाशी करती थी कि उस स्कूल के जो स्कूल टीचर ही थे वही भगा देते थे, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी बात थी। लेकिन एक डब्बों वाला जो स्कूल था उसमें जाकर जो है ना ये अड़ी थी, वहाँ पर जाकर पढ़ाई कर रही थी। तो ये जापानी लड़की का कोई कहानी है जो कि चार जनवरी को संजू की दीदी पढ़ रही थी तोतो चांद नामक ये किताब में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं पाँच जनवरी उन्नीस सौ की बात कर लेते हैं। आज पूरा दिन उदासी में बीता क्योंकि एक महीने बाद सहेली नीलू की शादी लग गई थी। देखिए 5 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे का दिन जो है ना संजू की दीदी के दिन का सबसे उदास वाला दिन था। उदासी में बीता क्योंकि उसको मालूम चला संजू को कि उसकी जो सहेली है नीलू, उसकी शादी लग गई है और वो एक महीने में अपने गांव से विदा हो जाएगी। ठीक है, तो लेकिन उसकी जो सहेली है नीलू वो पढ़ना चाहती थी, वो नहीं चाहती थी कि मेरी शादी हो जाए, लेकिन घर वाले उसको ज़बरदस्ती शादी करवा रहे थे, तो इसीलिए पूरा दिन उदासी में बीता। और इसकी माँ भी पूछ रही थी, संजू की दीदी की माँ पूछ रही थी कि आखिर बताओ बेटा क्या हुआ है, आज तुम क्यों उदास हो, लेकिन फिर भी संजू की दीदी अपनी माँ से नहीं बता रही थी। ठीक है, तो ये पूरा दिन उदासी में बीता पाँच जनवरी का। अब बात कर लेते हैं छः जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को। स्कूल जाने के लिए समय पर से निकली। जो संजू की दीदी है वो स्कूल जाने के लिए समय पर निकली। ठीक है, यहाँ पर से नहीं रहेगा, समय पर निकली। ठीक है, स्कूल जाने के लिए समय पर निकली संजू की दीदी, तो रिक्शा वाले ने छींक दिया। अब जो है संजू की दीदी की जो दादी है वो वापस बुला ली कि चलो बेटा आज स्कूल नहीं जाओ। पता है क्यों? क्योंकि रिक्शा वाले ने छींक दिया। देखिए हमारे मतलब इंडिया में जितने भी गांव देहात वाला एरिया है वहाँ पर इस तरह का अपशगुन और शगुन माना जाता है। जैसे कि अगर घर से निकला कोई काम करने के लिए और रास्ते में कोई छींक दिया या फिर कोई बिल्ली रास्ता काट, अपशगुन माना जाता है और आपका काम उस दिन खराब हो सकता है, आपके काम में बाधा आ जाती है, रुकावट आ जाती है, इस तरह का माना जाता है। गांव देहात में कुछ लोग होते हैं, तो उसी तरह का था। जब स्कूल से जाने के लिए संजू की दीदी निकली समय पर, तो उस वक्त रिक्शा वाले ने छींक दिया, तो उसकी दादी बोलने लगी मत जाओ स्कूल, रिक्शा वाले ने छींक दिया, काम में बाधा आ जाएगी। ठीक है, ये अपशगुन है। संजू सोचे कि चलो दादी बोल रही है तो हम लोग हम नहीं जाते स्कूल, लेकिन फिर उसको याद आया संजू को कि नहीं आज स्कूल में तो अभिनय है, यानी कि फंक्शन है, मुझे हिस, मैं हिस्सा ली हूँ और जो मेन कैरेक्टर है मेरा ही स्कूल में है, मतलब स्कूल में आप बोल सकते हैं एक कार्यक्रम है, ठीक है, जिसमें हमें भाग मैं भाग ली हूँ और मुझे एक्टिंग भी करना है, ड्रामा में ली हूँ, तो उसमें का मेन पात्र तो मैं ही हूँ, तो मुझे तो स्कूल जाना पड़ेगा। तो फिर जो है ना संजू की दीदी बोली कि छोड़ो देखा जाएगा सो होगा वो होगा, चलो हम स्कूल चलते हैं। तो संजू की दीदी जो है वो स्कूल चली गई और जाकर एक्टिंग की, ड्रामा की, ठीक है, वहाँ पर जो फंक्शन हो रहा था स्कूल में वहाँ पर जाकर ड्रामा की और सबसे दी बेस्ट ड्रामा की, चारों तरफ से तालियां बज रही थी और उसको शाबाशी दी जा रही थी, उसको इनाम भी मिला। तब उसको एहसास हुआ संजू की दीदी को कि अपशगुन और शगुन कुछ भी नहीं होता है। लोग जो बोलते हैं ना कि रास्ते में बिल्ली काट देते, रास्ते अगर आप घर से निकल रहे हैं कुछ करने के लिए, काम पर जाने के लिए, रास्ते में बिल्ली को रास्ता काट दिया, फिर कोई छींक दिया रास्ते में, तो वो काम नहीं करने जाना चाहिए, अपशगुन होता है, वो काम में बाधा आती है। ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये संजू की दीदी को एहसास हो गया। और ऐसा रियल में कुछ नहीं होता। ये पहले के ज़माने के जो लोग हैं ना, एक तरह से आप बोल सकते हैं शुरुआत से ही लोगों के माइंड में ये बात एक तरह से डाल दिए हैं कि अपशगुन होता है, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है। आप लोग भी इस तरह की चीज़ें मत मानिएगा, ठीक है। आगे बढ़िए।
सात जनवरी उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी की बात हो रही है। आज कुछ अच्छा नहीं लग रहा था संजू की दीदी को। सात जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को संजू की दीदी को कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, न पढ़ाई में मज़ा आया न खेल में। और यही सोच रही थी संजू की दीदी कि हर समय लोग लड़कियों को ही क्यों डांटते हैं, ठीक है। और यहीं पर जो है ना आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। ये सारी चीज़ें जो है ना दीदी दीदी जो है अपनी डायरी में लिखी थी और ये संजू पढ़कर वो मोटिवेट होती है और वो भी जो है ना डायरी लिखना शुरू कर देती है, ठीक है। तो यहीं पर हो गया आप लोग का चैप्टर कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन है इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। And most of the all don't forget to hit the bell icon. Subscribe कर लेने के बाद आप लोग को बेल आइकन या घंटी दिखाई देगी, तो आप लोग को घंटी पर क्लिक कर लेना है। जब आप लोग घंटी को दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।